यस, सभी लिखना। स्टार्ट। मानव जाति विश्व की एकमात्र ऐसी जाति है कोमा जो अपनी विवेकशीलता एवं स्थायी सामाजिकता के कारण संपूर्ण प्रजातियों से अपना पृथक अस्तित्व बनाए हुए हैं। स्टॉप। मानव जाति को सृष्टि की ओर से ज्ञान चक्षु प्रदान किए गए हैं। वह ज्ञान और अज्ञान के प्रकाश और अंधकार को अच्छी तरह परखने की क्षमता रखता है। स्टॉप। सामूहिक अथवा व्यक्तिगत रूप से मनुष्य सर्वाधिक शक्तिशाली प्राणी है। स्टॉप। इस संदर्भ में यह ध्यातव्य है कि मनुष्य ज़्यादा शक्तिशाली तभी प्रतीत होता है कोमा जब वह व्यापक जनसमूह के बीच अपनी इस स्थिति को स्थापित करता है। स्टॉप। पैरा। मनुष्य विभिन्न प्रकार के विषयों के अध्ययन से ज्ञान की प्राप्ति करता है कोमा परंतु ज्ञान का अथाह भंडार है कोमा जिसे पुस्तकों में समेटा नहीं जा सकता। स्टॉप। इसीलिए कोमा अधिकाधिक ज्ञान एवं अनुभव की प्राप्ति के लिए स्वाध्ययन के साथ साथ अन्यों के साथ विचार विमर्श या ज्ञान के आदान प्रदान की आवश्यकता होती है। स्टॉप। वस्तुतः कोमा व्यवहारिक ज्ञान की प्राप्ति व्यक्तियों के बीच संसर्ग <clears throat> से ही हो पाती है। स्टॉप। ऐसे में कोमा आवश्यकता होती है सत्संगति की कोमा अर्थात संसर्ग की स्थापना के समय उचित और अनुचित कोमा मूर्ख और विद्वान तथा अच्छे और बुरे में भेद करने की समन्वयात्मक <clears throat> दृष्टि अपनाने की। स्टॉप। जो लोग विद्वान और नैतिकता का पालन करने वाले सचरित्र व्यक्ति का संसर्ग करते हैं कोमा वे हमेशा ऊंचाई को छूते हैं और समाज में सम्मान का पद पाते हैं। स्टॉप। पैरा। श्रेष्ठता से संगति को सत्संगति कहते हैं। स्टॉप। यह एक ऐसी दिव्य औषधि है कोमा जिसके सेवन से मानव मात्र की कुलसित वासनाएं कोमा मूर्खता कोमा पापाचरण कोमा कूप मंडुकता आदि भयानक से भयानक व्याधियां देखते ही देखते दूर हो जाती है। स्टॉप। जो भी मनुष्य सत्संगति को अपनाते हैं कोमा उन्हें जीवन में शांतिप्रद सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है। स्टॉप। पैरा। सत्संगति कामधेनु गाय के समान है कोमा जिसे जब चाहो दुह लो और पर्याप्त दूध प्राप्त कर लो। स्टॉप। सत्संगति से सदैव मधुर फलों की ही प्राप्ति होती है। स्टॉप। सत्संगति मनुष्य के लिए सब कुछ करती है, वह उसे उच्च सामाजिक स्तर प्रदान करती है, कोमा विकास के लिए सुमार्ग की ओर प्रेरित करती है, कोमा बड़ी से बड़ी कठिनाइयों का सफलता से सामना करने की शक्ति प्रदान करती है और सबसे बढ़कर स्वाभिमान प्रदान करती है, कोमा इसीलिए कहा गया है सत्संगति कथन की न करोति पुष्पाम, कोमा स्टॉप पेरा। सत्संगति मानव और मानव के बीच का मधुर और सौहार्दपूर्ण संबंध तो है ही, कोमा मानव और मानव की द्वारा कही सुनी गई अथवा लिखी गई बातों के बीच का संबंध भी सत्संगति है। स्टॉप। इस प्रकार कोमा यह स्पष्ट होता है कि सत्संगति दो प्रकार से संभव है। पहला कोमा सजीव और सजीव के बीच कोमा तथा दूसरा सजीव और निर्जीव के बीच। स्टॉप। सजीव से सजीव की संगति अधिक प्रभावकारी और चिरस्थायी होती है, कोमा क्योंकि यदि दो सजीव मानवों की संगति होगी, कोमा तो उनके बीच जिन विचारों का और जिन आचरणों का आदान प्रदान होगा, कोमा वह समसामयिक परिस्थितियों के अनुरूप होगा। स्टॉप। दूसरी ओर कोमा सजीव मनुष्य और निर्जीव पुस्तकों के बीच की संगति कम प्रभावकारी और क्षणिक होती है। स्टॉप। पुस्तकों में वे ही बातें लिखी जाती है, कोमा जो बीत चुकी होती है अथवा उस समय घट रही होती है। स्टॉप। इससे होता यह है कि मनुष्य पुस्तकों की बातों में उलझ जाता है और समय उसे छोड़कर उससे काफ़ी दूर निकल जाता है। स्टॉप। पेरा। सृष्टि में अरबों मनुष्य जन्म ग्रहण करते हैं और मृत्यु को प्राप्त होते हैं, कोमा परंतु वे मनुष्य जो ज्ञान की प्राप्ति कर उसे प्रचारित करते हैं, कोमा अमर कहलाते हैं। स्टॉप। ज्ञान प्राप्ति की सबसे बड़ी साधिका है सत्संगति। स्टॉप। इसके बिना तो ज्ञान की कल्पना तक नहीं की जा सकती। बिनु सत्संग विवेक न होई। स्टॉप। पेरा। सत्संगत से मनुष्य को इहलौकिक और पारलौकिक दोनों प्रकार की समृद्धि प्राप्त होती है। स्टॉप। इससे मनुष्यों को अपने जीवन काल में कोमा सुख कोमा समृद्धि एवं परम शांति प्राप्त होती है। स्टॉप। सत्संगति करने वाला मनुष्य विश्व में उच्च स्थान प्राप्त करता है और उसकी कीर्ति की पताका संपूर्ण संसार में लहराता है। स्टॉप। आज तक विश्व में जितने भी धर्म और दर्शन सर्जित हुए हैं, कोमा उन सभी ने सांसारिक बंधनों से मुक्ति का एकमात्र उपाय मोक्ष की प्राप्ति को बताया है। स्टॉप।
मोक्ष की प्राप्ति पूर्ण ज्ञान के बिना संभव नहीं है और पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति का एकमात्र उपाय सत्संगति ही है। स्टॉप पैरा। <clears throat> सत्संगति से मनुष्य में धैर्य कोमा साहस और सांत्वना का संचार होता है। स्टॉप। यह मनुष्य को इतना विवेकपूर्ण बना देती है कि वह बड़ी से बड़ी विपत्ति में भी संघर्ष करने का अपना साहस नहीं छोड़ता। स्टॉप। विपत्ति के समय सत्संगति मनुष्य को आशा और विश्वास का वह संबल प्रदान करती है कोमा जिसके सहारे वह दूर दूर तक फैले अंधकार में भी प्रकाश की किरणों को ढूंढ ही लेता है। स्टॉप। सत्संगति करने वाले ही इस बात को भली भांति समझ पाते हैं कि यह संसार धूप और छांव का मात्र खेल है। स्टॉप। न तो सुख के समय उत्साह अतिरेक का प्रदर्शन करना चाहिए और न ही दुख के समय विचलित और शोकाकुल होना चाहिए। यह बात मनुष्य को सत्संगति ही तो सिखलाती है और कोई नहीं। स्टॉप पैरा। <clears throat> सम्यक आचरण कोमा उच्च चरित्र कोमा निर्मल भावना और मधुर भाषण मनुष्य के ऐसे गुण हैं कोमा जिन्हें देखकर न चाहते हुए भी संपूर्ण समुदाय उसे आदर्श के रूप में देखता है। स्टॉप। श्रेष्ठ एवं सज्जन पुरुष के संपर्क में आने से मनुष्य का आचरण सदाचरण के रूप में स्थापित होता है। स्टॉप। इनके संपर्क में रहकर दुराचरण करने वाला मनुष्य भी सदाचरण को अपना लेता है। स्टॉप। दुष्ट से दुष्ट व्यक्ति भी सज्जनों के संपर्क में रहते हुए दयावान कोमा विनम्र कोमा परोपकारी और ज्ञानवान बन जाता है। स्टॉप। सत्संगति से बुरा आदमी भी अच्छा बन जाता है और बुरी संगति से अच्छा आदमी भी बुरा बन जाता है कोमा इस संदर्भ में कोमा दूरदर्शी कबीर की उक्त अत्यंत समुचित प्रतीत होती है। स्टॉप। कबीरा संगति साधु की कोमा हरे और की व्याधि। स्टॉप। ओछी संगति नीच की कोमा आठों पहर उपाधि। स्टॉप। पैरा। सभी दोष और गुण संसर्ग से ही उत्पन्न होता है। संसर्गजं दोषा गुणाः भवति। स्टॉप। मनुष्य के बीच दुराचरण कोमा पापाचरण कोमा दुष्चरित्रता कोमा।
आदि का वातावरण कुसंगति के कारण निर्मित होता है। स्टॉप। दुष्ट कोमा दुराचारी कोमा पापाचारी और दुर्संयमी व्यक्ति का संसर्ग का कभी नहीं करना चाहिए। स्टॉप। नीच की संगति नीचे ही तो ले जाती है। जिस मार्ग का प्रवाह ही नीचे की ओर होगा कोमा उस मार्ग पर चलकर कभी ऊपर जाने की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। पूर्ण विराम समाप्त।